हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back once again on my channel. मैं हूं किरण। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूं सड़े और गले हुए केले को अक्सर लोग फेंक देते हैं, तो उसका इस्तेमाल किस तरीके से आप अपने रंग को निखारने के लिए कर सकते हैं। दोस्तों, आपके स्किन पे इंस्टेंटली ग्लो आएगा, आपका चेहरा बिल्कुल खूबसूरत और बिल्कुल जवान हो जाएगा। दोस्तों, अक्सर इस तरीके केले होते हैं जैसे कि बहुत ज़्यादा काला हो जाता है, बहुत ज़्यादा सड़ जाता है, गला हुआ हो जाता है, लोग उसको फेंक देते हैं। तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं करें, इसका आप इस तरीके का ब्यूटी टिप्स में इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसके बहुत सारे यूजेस कर सकते हैं, किचन में भी इसका बहुत सारा रेसिपीज़ भी बनता है दोस्तों। लेकिन आज के इस वीडियो में आपको ब्यूटी टिप्स बता रही हूँ, ब्यूटी मतलब डीआईवाई बता रही हूँ, ज़रूर देखिए। तो यहाँ पे मैंने एक बहुत ही ज़्यादा पका हुआ केला लिया, आप देख सकते हैं। मैंने इसका छिलका भी आपको दिखाया कितना ज़्यादा केला जो है काला हो चुका था, गला हुआ है। अक्सर दोस्तों आपको पता है कि केला कितना बेनिफिशियल होता है हमारे हेल्थ के लिए। केला खाने से हमारे बॉडी में भरपूर मात्रा में हर एक जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो जाते हैं। आपके बॉडी बिल्ड में भी केला बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। केला खाने से आपके स्किन पे ग्लो आता है। उसी प्रकार केला लगाने से भी हमारी स्किन पे बहुत ही ज़्यादा ग्लो आता है। तो यहाँ पे एक केला को आपको इस तरीके से कद्दूकस कर लेना है। आप चाहें तो कद्दूकस कर सकते हैं, क्योंकि ये केला इतना ज़्यादा गला हुआ है कि सिंपली भी आप इसको मैश करोगे चम्मच से, फॉक से, किसी भी चीज़ की मदद से, तो बहुत ही अच्छे से मैश हो जाएगा। और अगर आप चाहते हो इस तरीके से कद्दूकस करना, कद्दूकस करने से क्या होता है, गुठलियाँ नहीं बनती है और बहुत ही अच्छे से अच्छा और मैशी मैशी हो जाता है इस तरीके से। आप इसको इस तरीके से चम्मच की मदद से भी मैश कर सकते हो, फॉक की मदद से मैश कर सकते हो। तो किसी प्रकार से आपको केले को मिक्स करके मैश करके लेना है दोस्तों। एक केला आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो, आधा केला भी ले सकते हो वन टाइम यूज़ के लिए। और अगर ज़्यादा बन जाता है तो इस वाले डीआईवाई को आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो नेक्स्ट टाइम के इस्तेमाल करने के लिए। तो इस तरीके से आपको अच्छे से मैश कर लेना है फ्रेंड्स, गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। गुठलियाँ रहेगी तो फिर आपको जो मसाज आप करोगे आपके स्किन पे इसको लगाओगे तो फिर मज़ा नहीं आएगा, इसलिए काफ़ी अच्छे से इसको मैश कर ले। और अगर आप इसको चाहे तो ग्राइंड भी कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको लेना है हनी। हनी दोस्तों आपको पता है इसके अंदर कितनी भरपूर मात्रा में anti bacterial in anti inflammatory properties होती है, जो हमारे स्किन के डेड सेल्स वगैरह को हटाता है, हमारे स्किन के अंदर के पोर्स को ओपन करके उसको डीपली क्लीन करता है दोस्तों। और इसके साथ साथ ही हमारे स्किन में एक अलग सी चमक लेके आता है। और हनी के और भी फ़ायदे होते हैं, हमारे स्किन के ऊपर एक अलग सी ग्लोइंग वाली चमक ला के रख देता है फ्रेंड्स। तो आपको एक चम्मच यहाँ पे हनी लेना है।
हनी के बहुत सारे मेडिकल प्रॉपर्टीज़ होती है। हनी खाने में जितना मज़ा, मज़ेदार होता है, जितना हमारे लिए हेल्दी होता है, उसी प्रकार दोस्तों हनी का इस्तेमाल आप अपने चेहरे को निखारने में, आप अपने चेहरे के दाग धब्बे को दूर करने में, आप अपने चेहरे की खूबसूरती को निखारने में कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने केले में एक चम्मच हनी डाल दिया है। आप जो भी डीआईवाई बना रही हो, आप इसको आराम से खाते हुए भी कर सकते हो, क्योंकि जो भी चीज़ें यूज़ की है सभी की सभी खाने वाली है, चाहे केला हो, चाहे हनी हो, या फिर आपकी तीसरी सामग्री ये हमारा है चीनी। अब दोस्तों आप सोचोगे कि यहाँ पे मैंने चीनी क्यों लिया है, तो चीनी दोस्तों नेचुरल स्क्रबर होता है, आपके स्किन के डेड सेल्स को हटाता है, ब्लैक हेड्स वगैरह को हटाने में चीनी का बहुत बड़ा योगदान होता है। बाहर से अगर आप बहुत ही स्क्रबर वगैरह लेते हो तो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है, लेकिन आप चीनी का इस्तेमाल नेचुरल स्क्रबर के रूप में कर सकते हो इस प्रकार से, जैसे कि मैं इस वीडियो में बता रही हूँ। तो एक चम्मच आपको चीनी लेना है, चीनी को इसके अंदर डाल के और अच्छे सभी चीज़ों को मिक्स कर देना है। चीनी को हल्का सा आपको मेल्ट करना है, बहुत ही ज़्यादा इसको मेल्ट नहीं होने देना है। हल्का मेल्ट होने लगेगा तो क्या होगा, बिल्कुल हल्का सा वो स्क्रबर फॉर्म में आ जाएगा। और फिर जब आप इसको अपने फेस पे स्क्रब करोगे ना तो आपके स्किन के डेड सेल्स वगैरह को ओपन करेगा और उसके साथ साथ आपकी स्किन के पोर्स को ओपन करेगा, जिससे आपके जब पोर्स अच्छे से ओपन होंगे उसको क्लीन करेगा और नरिश करेगा दोस्तों। तो ये देखिए कितना बेस्ट, मतलब बढ़िया वाला आज का नुस्खा बन गया है जो बना हुआ है। इसको आप मसाज करते करते आप खा भी सकते हो दोस्तों, सच में बहुत ही मज़ेदार है। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से आपको पूरे फेस में इसको लगाना है दोस्तों। यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा अच्छा नुस्खा है दोस्तों। आपके स्किन के अंदर सचमुच में ग्लो लेकर के आएगा। देखा हुआ नुस्खा है, बहुत एक्सपीरियंस किया हुआ नुस्खा है, ट्राई ज़रूर करिएगा। केला स्किन के कलर को निखार करके आपके स्किन पे एक अलग सी चमक और ग्लो लेकर के आएगा। किसी भी फेस्टिव सीजन में, किसी भी शादी में जाने के पहले इस तरीके से आप अगर कंटिन्यू लगाते हो कुछ ही दिन आपकी स्किन में ज़बरदस्त ग्लो आएगा और आपका स्किन बहुत ही खूबसूरत और निखरा हुआ दिखेगा दोस्तों। ज़रूर लोग पूछेंगे कि आपने क्या लगाया है दोस्तों। बहुत ही ईजी सा नुस्खा है, ट्राई कीजिए। पूरे स्किन पे लगा के पाँच से दस मिनट तक इसको मसाज दीजिए। स्किन पे पाँच से दस मिनट तक लगा रहने दीजिए, उसको फिर नॉर्मल वाटर से वॉश कर लीजिए। मतलब वीक में आप इसको दो बार या तीन बार भी कर लीजिए तो और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। तो इस तरीके से लगा के पंद्रह बीस मिनट के बाद अच्छे से वॉश कर ले और फिर इसके बाद आप चाहें तो कोई मॉइस्चराइजर क्रीम वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हो, जो कि मैंने इसके पहले वाले वीडियो में बताया है कि आप घर में मैजिकल सीरम बना करके उसको आप इस तरीके का डीआईवाई बनाने के बाद इस्तेमाल कर सकते हो। बचे हुए को फ्रिज में स्टोर करके रख दीजिए। तो कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो? वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और भी ऐसे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।